दोस्तों, SBI ने ने नेटबेकिंग को और विजाता सेक्योर करने के लिए, योने SBI का जो रेइश्टर प्रोसेस था, उससे चेंज करके अब इस सिंग बाइडिंग प्रोसेस को अपडेट कर दिया है, जिससे कि उसमें आपको रेइश्टर करते समय जो आपका रेइश्टर म मुबाइल नंबर है, आपके मुबाइल में होना जरूरी है, तब ही आप उसमें रेइश्टर कर पाएंगे, तो मैं आपको इस वीडियो में complete प्रोसेस लाइब दिखाने वाला हूं, कि आप नए प्रोसेस से योने SBI में कैसे रेइश्टर कर सकते हैं, तो इस वीडियो को बिना स्किप किए वीडियो को लाइक जरूर दखिएगा, तो दोस्तों सबसे पहले अपना Google Play Store अप्लिकेशन ने ओपन करके, योने SBI के इस वाले अप्लिकेशन को आपको इक्ट्रॉल करके ओपन कर लेना है, ओपन करने के बाद से यहाँ पे आपको पर्मिशन मांग रहा है, तो इसको आपको अलाव कर लेना है, अलाव करने के बाद से यहाँ से आपको दुबारा से पर्मिशन मांग रहा है, तो इसको भी आपको अलाव कर लेना है, अलाव करने के बाद से यहाँ से सलेक्ट सीम आ रहा है, तो जिस भी सीम में आपका रिष्टर मोबाल नमर और रहें नेक्ट तो इस से लिक करेंगे तो उसके बाद से आपका आपका मोबाइल नमर पे internet क्लीक करेंगे तो proceed पे click करने के बाद से यहाँ पे सबसे उपर में आ रहा है username तो यहाँ से अपने internet banking का जो username में इंटर कर लेंगे उसके नीचे आपना जो password है उसे इंटर कर लेंगे उसके नीचे में आएंगे तो यहाँ पे आपको नीचे में एक option आ रहा है summit का, तो यहाँ पर summit पे click करेंगे तो जैसे ही आप summit पे click करते हैं उसके बाद से आपके registration number पे एक OTP है send किया जागा है उस वाले OTP को यहाँ पे आपको enter कर देना है तो मेरा यहाँ पे OTP है आ चुका है तो मैं इसे enter कर देता हूं उसके बाद से next पे click करता हूँ तो next पे click करने के बाद से यहाँ से MPN create करने का जो term and condition यहाँ पे आ चुका है तो इसको आपको अच्छी तरीके से read कर लेना है MPN जो होता है आपना जो UNASBI application को जब भी आप open करेंगे तो यहाँ से आप अपना MPN इंटर करके उसे directly login कर लेंगे तो इस वाले term and condition को आपको read कर लेना है उसके बाद से इस वाले box को आपको tick करके next पे click कर लेना है तो next पे click करने के बाद से यहाँ पे आपको six digit का MPN create करने का अप्शन आ जाएगा जिसमें आप तीन unique number कम से कम use करेंगे और consequence में आपका जो number है नहीं होना चाहिए जैसे एक, दो, तीन, चार, पांच है ऐसे consequence में आपका number है नहीं होना चाहिए तो यहाँ पे आप कोई भी six digit का MPN यह create कर लेंगे और enter में उसी MPN को enter करके उसके बाद से next करेंगे तो next करने के बाद से यहाँ से आजाएगा congratulations you have successfully registered यानि आप successfully registered कर चुके हैं तो उसके बाद से यहाँ पे ok पे click करेंगे तो जैसे ही आप ok पे click करते हैं तो उसके बाद से UNASBI का application है वहाँ पे आप login कर जाएगे तो किस वाले option से आप क्या use कर सकते हैं यहाँ पे आपको demo देखने को मिल जाएगा तो इसे आप next करके उसे check कर सकते हैं तो इस बारकार से आप नए प्रोसेस से UNASBI application में आसानी से registered कर सकते हैं तो आसा करता हूँ कि यह वीडियो आपको काफी पसंद आया है वीडियो को लाइक किजिए अपने दुस्तों को पास शेर किजिए तो चलिए मिलते हैं नेस्ट वीडियो के साथ तब तक के लिए जाएंद बंदे मतर हैं